दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं ज्योग्राफी के टॉप 25 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में ज़रूर पूछे जाएंगे। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा, एज अ टेस्ट लगाइएगा कि 25 में से आपका स्कोर कितना रहता है। देखिए, सभी परीक्षाओं के लिए वीडियो महत्वपूर्ण होती है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कर देना। सुनामी किस भाषा का शब्द है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट को कमेंट कमेंट बॉक्स में बताना है और जो इसका सही उत्तर रहेगा वो वीडियो के दौरान आपको बता दिया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, किस ग्रह को नीला ग्रह भी कहते हैं? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, मैं आशा करता हूं कि आप लोग इसका आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। किस ग्रह को नीला ग्रह भी कहते हैं? राइट आंसर इज पृथ्वी को दोस्तों, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, पृथ्वी पर दिन रात की अवधि समान होती है, कहाँ पर होती है दोस्तों? आंसर बताइए। तो ये होती है भूमध्य रेखा पर, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। तो ये आपको याद रखना है दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। तीसरा क्वेश्चन आता है, निम्न में से किसने पहली बार कहा कि पृथ्वी गोल है? बताइए दोस्तों। राइट आंसर रहेगा एरिस्टोटल ने, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर है, सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह निम्न में से कौन है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह दोस्तों, तो राइट आंसर इज गैनीमेड, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर। पांचवा क्वेश्चन है, कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है? तो पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? वरुण ग्रह, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये आपको याद रखना है। प्यारे दोस्तों, 6000 क्वेश्चन आंसर्स वाली जो हमारी मास्टर PDF है, इस मास्टर PDF को लेने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर Message कर देना और इस मास्टर PDF के अंदर आपको ऑल सब्जेक्ट की PDF मिलती है। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, ये PDF आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहेगी। मात्र एक सौ सत्तर रुपये में पूरी लाइफ टाइम के लिए ये PDF आप ले सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर यहाँ पर भी लिखा हुआ मिलेगा हर एक स्लाइड में। छठा क्वेश्चन है, पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है?
छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा क्रीट, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है, चंद्र ग्रहण घटित होता है। सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पूर्णिमा के दिन, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। आठवां क्वेश्चन है, भूपृष्ठ के तीन चौथाई भाग में है। तो आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? जल है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर। नौवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से दो ग्रह सहोदर भाई के नाम से भी नाम से जाने जाते हैं? बताइए दोस्तों। राइट आंसर क्या रहेगा नौवें क्वेश्चन का? अरुण और वरुण, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर। पृथ्वी के भूपर पट्टी में कौन सा तत्व भरपूर मात्रा में पाया जाता है? दोस्तों दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एल्युमिनियम, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। ग्यारहवा क्वेश्चन है, पृथ्वी के कोर में किस तत्व की प्रधानता होती है? सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक करते जाइए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करते रहना। ज्योग्राफी की सारी वीडियोस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना। Geography, polity, economics, history, physics, chemistry, biology सबकी प्लेलिस्ट अलग-अलग बना के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से सारी वीडियोस देख सकते हैं। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा लोहा एवं निकल, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन है, महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत की पूर्णता है। तो बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा वेगनर, यानी कि दोस्तों बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बी हो जाएगा। वेगनर के अनुसार पेंजिया का विखंडन किस युग में आरंभ हुआ? राइट आंसर रहेगा कार्बोनिफेरस, यानी कि दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर क्या रहेगा? कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? तो राइट आंसर इज नेपाल से, तो बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य है।
ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य है। राइट आंसर रहेगा जीरो डिग्री देशांतर, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, एक देशांतर को पार करने में दो स्थानों के स्थानीय समय के बीच क्या अंतर होता है? सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चार मिनट का दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर। ग्रीनविच किस देश में है? दोस्तों ग्रीनविच है किस देश में? यूके में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। जो सेल शेष अन्य से भिन्न है, राइट आंसर रहेगा ग्रेनाइट से, यानी कि अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, पेट्रोलियम किन चट्टानों में पाया जाता है? पेट्रोलियम किन चट्टानों में पाया जाता है? तो राइट आंसर इज प्राचीन संस्तरित, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा परतदार चट्टान नहीं है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा स्लेट, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। स्लेट और संगमरमर है, राइट आंसर रहेगा कायांतरित चट्टान। इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। बाईसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक वितलीय अग्नेय सेल का उदाहरण है? बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? ग्रेनाइट, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। तेईसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी भूकंपीय तरंगे सर्वाधिक क्षति पहुंचाती है? तो दीर्घ पृष्ठीय, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा तेईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। चौबीसवां क्वेश्चन है, सुनामी किस भाषा का शब्द है? ये मैंने आप लोगों से स्टार्टिंग में टेस्ट क्वेश्चन पूछा था। तो प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? सुनामी एक जापानी भाषा का शब्द है, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर।
पच्चीसवां क्वेश्चन है, समान भूकंपीय तीव्रता अर्थात समान बर्बादी वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? सम भूकंप रेखा कहा जाता है। पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों, ये आपको याद रखना है। देखिए 25 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। पृथ्वी पर दिन रात की अवधि समान होती है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, ठीक है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों को यहाँ पर डेली Current Affairs की PDF लेनी है तो Only Top Study App को Download कर लीजिएगा, 5 स्टार की रेटिंग कर देना। उसके बाद में आपको यहाँ से रेगुलर PDF मिलती रहेगी। और जो मास्टर PDF आपको परचेज़ करनी है दोस्तों, इस मास्टर PDF में आपको ऑल सब्जेक्ट की PDF मिलेगी, ठीक है, विद आंसर्स, और आप इसे पूरी लाइफ टाइम के लिए ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में, कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। और PDF लेने का तरीका मैं बता देता हूँ, या तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है उस लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके PDF ले सकते हैं, या फिर व्हाट्सअप पे Message करिएगा कि सर मुझे मास्टर PDF लेनी है, जिस एग्जाम के लिए लेनी है वो भी बता देना, तुरंत ही आपको एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF ले पाएंगे। ये प्रोसीजर है। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।